किसकी सरकार है? कांग्रेस की। मुख्यमंत्री कौन है? ashok gehlot। दस जनपद के विश्वास पात्र। राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा के दिल पसंद नेता ashok gehlot। अब ये अलग बात है कि सचिन पायलट को वो सुहाते नहीं हैं। ये अलग बात है कि राजस्थान की जनता उनको उतना पसंद नहीं करती है जितना दस जनपद को उनके बारे में गलतफहमी है। ये अलग बात है कि कांग्रेस के भीतर भी उनके नेतृत्व को लेकर के, उनके तौर तरीकों को लेकर के, उनके फैसलों को लेकर के काफ़ी नाराज़गी है, काफ़ी असंतोष है। बगावत पिछले दिनों हो चुकी। राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा सक्रिय हुए, किसी तरीके से कुछ और लोग सक्रिय हुए, जिनमें अहमद पटेल भी थे जो अब नहीं हैं, कोरोना के चलते उनकी डेथ हो गई। पर सरकार किसी तरीके से बच गई। सचिन पायलट वापस कांग्रेस में ही बने रहे, उन्होंने ऐसा फैसला किया। लेकिन जो आम जनता है राजस्थान की, उसका मूड क्या है ashok gehlot के प्रति, कांग्रेस के प्रति, कांग्रेस नेतृत्व के प्रति, और इनका कामकाज कैसा रहा है कुल मिलाकर के जब से ये मुख्यमंत्री बने हैं या सत्ता में आए हैं राजस्थान के, और राष्ट्रीय स्तर से लेकर के जिला परिषद और पंचायत समितियों के स्तर तक के चुनाव में अगर कांग्रेस को वहाँ के लोग नकार रहे हैं और उनकी पहली पसंद भारतीय जनता पार्टी बनकर के उभर रही है, तब आप समझ सकते हैं कि ज़मीन पर जो कुछ चल रहा है वो राहुल गांधी को, सोनिया गांधी को, प्रियंका वाड्रा को दिखाई नहीं दे रहा है। रोज़ाना इनके ट्वीट चीन को लेकर के होते हैं, रक्षा मामलों को लेकर के होते हैं, विदेश मामलों को लेकर के होते हैं, आर्थिक मामलों को लेकर के होते हैं, पर ज़मीन पर कांग्रेस की ज़मीन किस तरह खिसकती जा रही है ये इनको दिखाई नहीं दे रहा है। बिहार में क्या हुआ आप जानते हैं, मध्य प्रदेश में क्या हुआ उपचुनाव में आपको पता है, उत्तर प्रदेश से लेकर कर्नाटक, मणिपुर, गुजरात, हर राज्य में जितने उपचुनाव हुए वहाँ क्या हुआ आप जानते हैं। लेकिन राहुल गांधी मोदी जी के खिलाफ रोजाना गाली गलौज की भाषा में ट्वीट करते जा रहे हैं। उनका इनाम इनको ज़मीन पर किस तरीके से मिल रहा है, ये अभी हैदराबाद में भी हमने देखा है। पिछले हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी ने केवल चार सीटें जीती थी, कांग्रेस ने दो जीती थी। कांग्रेस इस म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन इलेक्शन में भी दो ही सीटों पर खड़ी है और भारतीय जनता पार्टी चार से अड़तालीस पर पहुंच गई है। और अगर अब राजस्थान के पंचायत समितियों की बात करें, जिला परिषद सदस्यों के चुनाव की बात करें, जिनके लिए नवंबर और दिसंबर में चार चरणों में मतदान हुआ है, तो उनके नतीजे भी आ गए हैं। राजस्थान के 21 जिलों में पंचायत समिति और जिला परिषद सदस्यों के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को कांग्रेस पर बढ़त हासिल हुई है। इसके साथ ही इन चुनाव को लेकर पिछले 10 सालों से चला आ रहा एक और मिथक टूट गया। मंगलवार दोपहर आए ये चुनाव परिणाम तैंतालीस सौ इकहत्तर पंचायत समिति सदस्यों के चुनाव में भाजपा ने 1836 स्थान जीते हैं, यानी 4371 में से भारतीय जनता पार्टी ने 1836 जगह जीत ली हैं। कांग्रेस के हिस्से में 1718 यानी करीब करीब भाजपा से 118 स्थान कम उनके उम्मीदवार जीते हैं। राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार निर्दलियों को 422 और राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी आरएलपी को छप्पन जगहों पर जीत हासिल हुई है। सीपीआईएम 16 और बहुजन समाज पार्टी तीन स्थानों पर जीती है।
सबसे अहम बात क्या है, ashok gehlot सरकार में जो मंत्री हैं वो अपने इलाकों में हार गए, वहाँ कांग्रेस नहीं जीत पाई। क्या संकेत मिलते हैं इससे? कुल 636 जिला परिषद सदस्यों के लिए चुनाव हुए, 598 सीटों के नतीजे आ चुके हैं। इनमें भारतीय जनता पार्टी ने 323 और कांग्रेस ने 246, निर्दलीयों ने 17, आरएलपी ने 10 और सीपीआईएम ने 2 सीटें जीती हैं। जिला परिषद के सदस्यों के मामले में भी कांग्रेस कहीं पीछे है, भारतीय जनता पार्टी कहीं आगे है। ये चुनाव कांग्रेस के लिए किसी झटके से कम नहीं है, क्योंकि कांग्रेस को मंत्रियों के क्षेत्रों में भी हार का सामना करना पड़ा है। इस बार चुनाव में सचिन पायलट, गोविंद डोटासरा, रघु शर्मा, उदयलाल आंजना और अशोक चांदना जैसे नेताओं के गढ़ों में भी कांग्रेस को पराजय का मुंह देखना पड़ा है। चुनावी नतीजों के बाद से कांग्रेस के खेमे में खलबली है, निराशा है और भारतीय जनता पार्टी खेमे में उत्साह देखा जा रहा है। पंचायत समिति और जिला परिषद सदस्य चुनाव में मिली हार के बाद कांग्रेस में बेचैनी पैदा हो गई है। नेताओं द्वारा हार के लिए जिम्मेदार असल कारणों को तलाश किया जा रहा है। तीन कारण बताए जा रहे हैं जिनकी वजह से सत्तारूढ़ दल को जोर का झटका लगा है। संगठन बिखरा हुआ है। चुनाव अभियान के दौरान कांग्रेस का संगठन न प्रदेश स्तर पर सक्रिय दिखाई दिया और न जिला स्तर पर। इसका खामियाजा पार्टी को हार के साथ चुकाना पड़ा। दूसरी तरफ विपक्षी भारतीय जनता पार्टी ने हर चुनाव की तरह इस चुनाव में भी पूरी जान लगा दी थी। जिताने की जिम्मेदारी कांग्रेस ने विधायकों पर डाल दी थी और अब हार का ठीकरा भी विधायकों के सिर फोड़ने की तैयारी हो रही है।
और इससे पहले जब जयपुर में, कोटा में और जोधपुर में नगर निगम के चुनाव हुए थे तो वहाँ भी कांग्रेस का यही हाल हुआ था, जो अब पंचायत समितियों के चुनाव में और जिला परिषद के सदस्यों के चुनाव में हुआ है। टिकट वितरण के मामले में परिवारवाद का आरोप अब लगाया जा रहा है। कांग्रेस ने जितने भी प्रत्याशी मैदान में उतारे उनको लेकर के ये आरोप लगाया जा रहा है कि जो एमएलए हैं उन्होंने अपने रिश्तेदारों को ही टिकट बांट दिए। इसकी वजह से लोगों में नाराज़गी बढ़ी और टिकट बेचे जाने का भी आरोप लग रहा है। जीत से भारतीय जनता पार्टी का जो आत्मविश्वास है वो बुलंदियों पर है। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा का बयान आ चुका है। उन्होंने ट्वीट करके कहा है कि राजस्थान में पंचायत राज और जिला परिषद चुनाव में प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्र की जनता, किसानों व महिलाओं ने भाजपा में जो विश्वास प्रकट किया है, इसके लिए मैं उनका आभार व्यक्त करता हूं। ये जीत गांव, गरीब, किसान और मजदूर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विश्वास का प्रतीक है। वसुंधरा राजे का भी बयान आ गया है। उन्होंने ये कहा है कि पंचायत राज चुनाव के ये परिणाम वास्तव में कांग्रेस के झूठ, फरेब और अहंकार की पराजय है। ये जीत केंद्र की मोदी सरकार पर जनता के विश्वास की जीत है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष सतीश पूनिया ने कहा कि पंचायत राज चुनाव के परिणाम इस भ्रष्ट सरकार की विदाई का एक निश्चित संकेत है। और आपको बता दें, राजस्थान के 21 जिलों में कुल 636 जिला परिषद सदस्यों और तैंतालीस सौ इकहत्तर पंचायत समिति सदस्यों के चुनाव के लिए अजमेर, बांसवाड़ा, बाड़मेर, भीलवाड़ा, बीकानेर, बूंदी, चित्तौड़गढ़, चुरू, डूंगरपुर, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालोर, झालावाड़, झुंझुनू, नागौर, पाली, प्रतापगढ़, राजसमंद, सीकर, टोंक और उदयपुर में मतदान 23 और 27 नवंबर को और 1 और 5 दिसंबर को चार चरणों में हुआ था।
और सबसे अहम बात क्या है, ये पंचायत समितियां, ये जिला परिषद सदस्यों के चुनाव ग्रामीण क्षेत्रों के चुनाव हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में जाहिर है किसान भी खेती करते हैं, बसते हैं और किसानों के नाम पर पिछले चौदह दिन से दिल्ली में और कई महीने से पंजाब में जो तमाशा हो रहा है, जो कांग्रेस पर्दे के पीछे से इन चीज़ों को नियोजित करती रही है, प्रायोजित करती रही है, इन राजस्थान के चुनाव परिणामों ने ये साफ कर दिया है कि ये समस्या जो पंजाब में दिखाई दे रही है और जो दिल्ली में दिखाई दे रही है चौदह दिन से, ये कांग्रेस की मंडी समितियों के बिचौलियों की, कमीशन खोरों की, कुछ पेट भरे हुए बड़े किसानों की समस्या है। ये पॉलिटिकल समस्या है, वास्तविक समस्या नहीं है। अगर वास्तविक समस्या होती तो पूरे देश के किसानों को इससे परेशानी होती और उनकी नाराज़गी नरेंद्र मोदी के प्रति अगर होती तो वो राजस्थान के पंचायत समिति के इलेक्शन में भी दिखाई देती, जिला परिषद के सदस्यों के चुनाव में भी दिखाई देती। पर जहां कांग्रेस की सरकार है, जहां कांग्रेस का मुख्यमंत्री है, वहां लोकसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी क्लीन स्वीप करे और अब पंचायत समितियों के चुनाव में भी, जिला परिषद सदस्यों के चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी मैक्सिमम सीटें जीते और कांग्रेस दोनों यानी पंचायत समिति के चुनाव में भी, जिला परिषद सदस्यों के चुनाव में भी पीछे रह जाए, इसके क्या संकेत हैं? कांग्रेस लगातार डिक्लाइन, उसकी ज़मीन पैरों के नीचे से खिसकती जा रही है और भारतीय जनता पार्टी लोगों की पहली पसंद बनी हुई है। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।